जय हिंद दोस्तों, ReEducation IAS academy आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम लोगों ने एक क्वेश्चन आंसर सीरीज शुरू किया है, जिसके अंतर्गत हमने पिछले चार वीडियो के माध्यम से 2011 और 2013 में जो भी टेट के प्रश्न आए हुए थे पर्यावरण से संबंधित, उनको हल किया। और आज हम लोग 2014 में जो टेट के EVS के प्रश्न हैं उनको हल करेंगे। ठीक है, इस कड़ी में हमारा पहला प्रश्न है कि वायु दाब मापने वाला यंत्र किस नाम से जाना जाता है। वायु दाब मापने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? बैरोमीटर का। ठीक है, क्योंकि थर्मामीटर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? शरीर का तापमान मापने में। सिस्मोग्राफ का प्रयोग किया जाता है आपका भूकंप की तीव्रता मापने में। और हाइड्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है आपका जल का घनत्व मापने में। एक होता है हाइड्रोमीटर और एक होता है, इसी की तरह लिखा जाता है लेकिन होता है हाइग्रो, एक होता है हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर हाइग्रोमीटर की सहायता से आप क्या मापते हैं? वायुमंडल की आर्द्रता। जहाँ ग्रो लगा होता है हाइग्रो, वहाँ वायुमंडल की आर्द्रता मापने में इसका प्रयोग करते हैं। लेकिन हाइड्रोमीटर का उपयोग आप करते हैं जल का घनत्व मापने में। ठीक है, हमारा दूसरा प्रश्न है, बीटी कपास है। बीटी कपास एक ट्रांसजेनिक पौधा हो। ठीक है, ट्रांसजेनिक पौधे का मतलब होता है जैसे कि एक कपास का पौधा है, उसका एक अपना डीएनए होगा। ठीक है, और इसमें हमने क्या कर दिया, एक बैक्टीरिया, बैक्टीरिया जिसका नाम है बेसिलस, बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है, इसी को शॉर्ट फॉर्म कहा जाता है बीटी। यह कपास का डीएनए था, इसके साथ हमने इस बेसिलस थुरिंजिएंसिस का डीएनए हमने काट के मिला दिया। अब ये जो संकर डीएनए बना, इसी को कहा जाता है, इससे जो पैदा पौधा तैयार होता है उसी को कहा जाता है ट्रांसजेनिक पौधा। ठीक है, उसी को कहा जाएगा ट्रांसजेनिक पौधा। अब इस ट्रांसजेनिक पौधे के अंदर जब बैक्टीरिया का डीएनए आ जाएगा तो ये क्या करता है, कीटनाशक पैदा करने की इसके अंदर क्षमता आ जाएगी। इन पौधे के अंदर कीटनाशक पैदा करने की क्षमता आ जाएगी और जिससे ये हानिकारक कीटों से अपने आप की रक्षा करेगा। ठीक है, बीटी कपास क्या एक ट्रांसजेनिक पौधा है। ट्रांसजेनिक का मतलब होता है कि कपास के डीएनए के साथ किसी दूसरे डीएनए को मैच कर दिया गया। इसमें किसका मैच किया गया, एक बैक्टीरिया के डीएनए को। बैक्टीरिया का डीएनए क्या करता था, इसके जो एक कीटनाशक पैदा कर देता था इसके अंदर, जिससे इसके अंदर कीड़े नहीं पैदा होते थे। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा कपास पैदा होता था। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है, कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषण अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है? अम्लीय वर्षा होने का मतलब है कि जल में एसिड की मात्रा बढ़े। एसिड बढ़ना इसमें आप देखेंगे जब एस ओ टू के साथ जल की क्रिया होती है, एच टू ओ की क्रिया होती है, तो ये बना लेता है आपका H two S O four, जो कि क्या है, एक स्ट्रांग एसिड है। और इस प्रकार एस ओ टू जो है वो अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी होता है, ठीक है, अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिकी तंत्र है? मतलब कौन सा ऐसा पारिस्थितिकी तंत्र पारिस्थितिकी तंत्र है जो सबसे ज़्यादा उत्पादन, मतलब जहाँ बहुत ज़्यादा मात्रा में पेड़ पौधे भी हों और बहुत ज़्यादा मात्रा में जीव जंतु हों, तो यह संभव होता है हमारा, जैसे ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, पृथ्वी का जो ये रेखा है विषुवत रेखा, इसके दोनों तरफ बहुत ज़्यादा गर्मी भी होती है और आर्द्रता होती है। जब ज़्यादा गर्मी हो, ज़्यादा आर्द्रता, तो यहाँ बारिश बहुत ज़्यादा होगी, तो यहाँ पे पेड़ पौधे बहुत ज़्यादा उगेंगे, और पेड़ पौधे ज़्यादा उगेंगे तो यहाँ जीव जंतु भी ज़्यादा होंगे। तो इसलिए सब सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिक तंत्र आपका हो जाएगा उष्णकटिबंधीय बर्फावन, ठीक है, उष्णकटिबंधीय बर्फावन, क्योंकि टुंड्रा वन ये पर्वतों पे जहाँ बर्फ जमी होती है वहाँ पे हो उगते हैं, यहाँ पे उतने जीव जंतु नहीं पाए जाएंगे, बहुत कम मात्रा में पेड़ पौधे पाए जाएंगे। सवाना जो होता है ये उपोष्णकटिबंध क्षेत्रों में, मतलब ये घास के मैदान होते हैं। मरुस्थल में वैसे ना तो ज़्यादा पेड़ पौधे पाए जाते हैं, ना ही जीव जंतु, वहाँ पे कटीली झाड़ियाँ होती है। तो सबसे सर्वाधिक उत्पादक आपका पारिस्थितिकी तंत्र होगा उष्णकटिबंधीय बर्फा वन, हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा रसायन आम पकाने में प्रयोग होता है? आम पकाने के लिए गांव में सबसे पहले नाम आता है किसका? कार्बाइड का, जिसका पूरा नाम क्या है? कैल्शियम कार्बाइड, ठीक है, कार्बाइड, कैल्शियम कार्बाइड आम पकाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तीसरा ऑप्शन हमारा सही है। अगला प्रश्न है, कौन सी बीमारी दूषित जल पीने से फैलती है? दूषित जल पीने से। पहला ऑप्शन हमारा एड्स, एड्स जो हमारा है ये वायरस की वजह से होता है, ठीक है, वायरस की वजह से होता है, या दूषित जल की वजह से नहीं होता, ठीक है, दूषित जल पीने से नहीं होता। टाइफाइड, टाइफाइड के लिए कारण क्या है? ये बैक्टीरिया से फैलता है और फैलने का कारण इसका होता है दूषित जल और दूषित खाना, दूषित जल और दूषित खाना, इसकी वजह से टाइफाइड फैलता है। एनीमिया, ये लोहे की कमी हो जाती है हमारे ब्लड में। टेटनस जो होता है ये बैक्टीरिया की वजह से होता है, लेकिन जब हमें जंग लगे आ, आ, लोहे से हमारा पैर कट गया या मिट्टी में टहले तो इससे टेटनस होने की संभावना रहती है, ठीक है। इसमें हमारा दूषित जल से फैलने वाला रोग हमारा क्या है? टाइफाइड। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ग्रीन हाउस गैस नहीं है पूछ रहा है, तो हम जानते हैं सी ओ टू क्या है हमारा ग्रीन हाउस गैस है, मुख्य green house gas C O two है। एन टू नाइट्रस ऑक्साइड आपका ग्रीन हाउस गैस है, मीथेन आपका ग्रीन हाउस गैस है, इसी के साथ एक है सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन आपका ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है। लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड जो है आपका ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है, कार्बन मोनोऑक्साइड आपका ग्रीन हाउस गैस नहीं है, जबकि सी ओ टू नाइट्रस ऑक्साइड और मीथेन और सीएफसी क्या है आपके ग्रीन हाउस गैसें हैं। अगला प्रश्न, इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है? ठीक है, बांस, केला, गन्ना, सरसों। आप देखेंगे बांस की पत्ती कैसी होती है, ऐसी मान ले पत्ती है, इसमें रेखाएं ऐसी ऐसी होती है, ठीक, सीधी सीधी रेखाएं होती हैं। आप केला की पत्ती देखेंगे तो केला की पत्ती मान लेते ऐसे हैं और इसमें रेखाएं भी सीधी सीधी होती हैं, ठीक है, सीधी सीधी आपकी ऐसी रेखाएं आ रही हैं। गन्ना की पत्ती भी लगभग ऐसी होती है और इसमें भी क्या होती है, रेखाएं क्या होती है, सीधी सीधी लगभग होती है, ठीक है। लेकिन आप सरसों का पत्ता पत्ता देखिए, ठीक है, आप सरसों का पत्ता एक बार देखिए तो सरसों के पत्ते में रेखाएं ऐसे तिरछी मिर्ची होती है, ठीक है। मान लेते हैं सरसों का पूरा पत्ता है, तो यहाँ आप देखेंगे पीपल का पत्ता, सरसों का पत्ता, ये इनके पत्ते में जो नसें होती हैं आपकी इसे छितरी बितरी रहती हैं। तो आपका एक बीजपत्री द्विबीजपत्री की सबसे बड़ी पहचान है, जिसमें पत्ते आप देखिए जिसमें रेखाएं सीधी सीधी हैं, ठीक है, वो आपका एक बीजपत्री हो गया, ठीक है। और जिसमें पीपल के पत्ते में जैसे जालीनुमा होता है उस तरीके से बना हुआ है, तो वो आपका हो जाएगा द्विबीजपत्री। तो आप देखेंगे सरसों क्या है, यह एक प्रकार का द्विबीजपत्री, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, पौधे में जल का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? अब जल का अधिग्रहण करना है, जा से जल, जा से जाइलम, मतलब पौधे जो जल का अवशोषण करते हैं जाइलम के माध्यम से जल जड़ों से अवशोषित होता है, ठीक है, और पत्तियों तक पहुंचता है। उसका कार्य कौन करता है ऊपर तक ले जाने का, वो काम करता है जाइलम, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि कौन सा प्रथम साहित्यिक स्रोत है? प्रथम साहित्यिक स्रोत का मतलब ये हो गया कि सबसे पहले जो लिखा गया हो। तो जब हड़प्पा काल खत्म होता है तो उसके बाद जब वैदिक काल आता है तो सबसे पहले कौन सा वेद वैदिक काल आता है? ऋग वैदिक काल। और ऋग वैदिक काल में लिखा जाता है आपका ऋग्वेद, और ऋग्वेद ही सबसे पहला साहित्यिक स्रोत है, क्योंकि सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद ये उत्तर वैदिक काल में लिखे गए हैं। तो हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों यदि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, ठीक है, और कमेंट जरूर करें, क्योंकि कमेंट के माध्यम से हम ये जान पाते हैं कि हमारा ये वीडियो आपके लिए कितना लाभप्रद है, ठीक है। और वीडियो को लाइक भी करें और जितना हो सके आप दोस्तों में शेयर करें, जिससे ये परिवार हमारा धीरे धीरे बढ़ता रहे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, वायुमंडल में निन्यानवे प्रतिशत भाग किन्हीं दो गैसों का विस्तार है। मतलब वायुमंडल में जो सभी गैसें पाई जाती हैं उनमें निन्यानवे प्रतिशत केवल दो प्रकार की गैसें होती हैं, उन कौन कौन सी है आप जानते होंगे, एक ऑक्सीजन है, एक नाइट्रोजन, ठीक है। नाइट्रोजन आपका कितना है? नाइट्रोजन आपका अठहत्तर परसेंट है, ऑक्सीजन आपका इक्कीस परसेंट है, ठीक है, इक्कीस परसेंट। आप दोनों को जोड़ेंगे आपका हो जाएगा निन्यानवे परसेंट। तो ये नाइट्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर वायुमंडल के निन्यानवे परसेंट गैसें बनाती हैं। और एक आप एक प्रश्न आपका और सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा वायुमंडल में कितनी है? आप उसको याद कर लीजिए, जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत, इतना प्रतिशत आपके वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड है और कार्बन डाइऑक्साइड ही आपके वायुमंडल को गर्म करने के लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार है। ग्लोबल वार्मिंग के सबसे ज़्यादा जिम्मेदार गैस आपकी कौन सी? कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, पर्यावरणीय अध्ययन में शैक्षणिक भ्रमण का मूल उद्देश्य है। शैक्षणिक भ्रमण मतलब आप किसी विद्यालय में पढ़ते हैं और विद्यालय के जो टीचर हैं वो आपको भ्रमण पे ले जाते हैं, आपको गांव में ले जाते हैं, किसी पार्क में ले जाते हैं या किसी लंबे टूर पे ले जाते हैं, तो उसका मूल उद्देश्य क्या होगा? उसका मूल उद्देश्य होगा कि छात्रों के लिए प्रत्यक्ष अनुभव, ठीक है, जिससे छात्र जो कुछ बुकों में पढ़े हैं या टीवी पे देखें उसको वो प्रत्यक्ष रूप से देख सकें, उसका अनुभव कर सकें और उसको अपने जीवन में उतार सकें। तो जो शैक्षणिक भ्रमण का उद्देश्य होता है कि छात्रों में प्रत्यक्ष अनुभव आए किसी भी चीज़ के प्रति, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि कार्य रूप से शुष्क मिट्टी की क्या विशेषता होती है? शुष्क मिट्टी, ठीक है, आप लोग गांव में रहते हैं, जितने लोग गांव में रहते हैं वो जानते होंगे कि जहां शुष्क मिट्टियां पाई जाती हैं, हर गांव के कहीं एक किनारे होता है जहां रेह, रेह जिससे पहले धोबी लोग कपड़ा धुलते थे, तो रेह कैसा होता था, वो एक प्रकार का उसमें लवणता पाई जाती थी, ठीक। लवण का मतलब ये होता है साल्ट, ठीक है, साल्ट पाया जाता था, ठीक है। जो शुष्क मिट्टियाँ होती है उसमें साल्ट की अधिकता होती है, इसका प्रयोग कपड़े धुलने में पहले किया जाता था, ठीक है। तो इसका सही उत्तर रहेगा मिट्टी में लवण सांद्रता अधिक होगी, जहाँ शुष्क मिट्टियाँ होंगी वहाँ पे मिट्टी में लवणता ज़्यादा होती है। हमारा अगला प्रश्न है, सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? ठीक है, सतत और व्यापक मूल्यांकन क्यों आवश्यक है? इसका सही उत्तर है निरंतर मूल्यांकन होते रहने से शिक्षार्थियों में परीक्षा का अनावश्यक भय नहीं होता। कहने का मतलब है जब आपका बराबर मूल्यांकन होता रहेगा, आपके छोटे छोटे टेस्ट होते रहेंगे, तो एक बड़ी परीक्षा का जो अनावश्यक भय होता है वो छात्रों के अंदर नहीं होगा, ठीक है। इसलिए व्यापक मूल्यांकन बराबर होना चाहिए, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है और आखिरी प्रश्न, चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? ठीक है, चरने वाले जो पशु होते हैं वो वनस्पति को कैसे बदलते हैं? चरने वाले जो पशु होते हैं वो क्या करते हैं, वो एक तरफ से मशीन की तरह चरते नहीं जाते, ठीक है, वो कुछ घास को, कुछ पौधों को खाते हैं और कुछ को छोड़ देते हैं, और जिनको वो खाते हैं, ठीक है, वो उनका अस्तित्व धीरे धीरे खत्म हो जाता है और वहाँ पे क्या होता है, दूसरे पौधे उगने लगते हैं, ठीक है। तो चरने वाले पशु वनस्पति को कैसे बदलते हैं? चुनकर चरना, वे चुन चुनकर चरते हैं, ठीक है, और जिनको चरते हैं वो खत्म हो जाते हैं, उनकी जगह पे दूसरे पौधे उगने लगते हैं, ठीक। इस प्रकार आज के हमारा जो पंद्रह प्रश्न का ये जो क्लास थी ये ख़त्म होती है, ठीक है। और कल हम लोग जो बचे हुए जो पंद्रह प्रश्न हैं उनको हल करेंगे। और आप लोगों से निवेदन है कि इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें और वीडियो को पूरा देखें, जिससे आपको हर प्रश्न के बारे में व्यापक जानकारी होती रहे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट जरूर करिएगा, क्योंकि कमेंट के माध्यम से हम जान पाएंगे कि हम हमारी दिशा क्या है, हम अपने लक्ष्य की तरफ पहुंच पा रहे हैं कि नहीं, हम आपको समझा पा रहे हैं कि नहीं। ठीक है, इसी के साथ हम विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।